नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया को प्रोजेक्ट 75 आई के तहत छह सबमरीन बनानी है तो ऐसे में रशिया की कंपनी Rosoboronexport ने कहा है कि वह बिड के लिए तैयार है इस सबमरीन के लिए। तो आज इसी पर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, रशिया की state run company Rosoboronexport, जो कि उसकी स्टेट हाईटेक कॉरपोरेशन रोस्टेक का हिस्सा है, उसने कहा है कि वह पूरी तरह से तैयार है इन छह सबमरीन की डिलीवरी को लेके जो प्रोजेक्ट 75 आई प्रोग्राम के तहत इंडिया में बननी है और इसके लिए इसने एरो इंडिया 2021 के अंदर घोषणा की है। और दोस्तों, अभी तक इंडिया ने इस टेंडर को अनाउंस नहीं किया है, इसीलिए Rosoboronexport ने कहा है कि जैसे ही हमें डॉक्यूमेंट रिसीव होते हैं तो हम अपने काम के लिए तैयार होंगे। और दोस्तों, जहां तक प्रोजेक्ट 75 आई की बात है तो इसके अंदर छह कन्वेंशनल सबमरीन बनाई जानी है इंडिया के अंदर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के जरिए, जिनके अंदर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम भी आएगा और साथ ही मिसाइल सिस्टम भी आएगा। और इसे 2007 में एक्चुअल में शुरू किया था और ये प्रोजेक्ट की अगर कॉस्ट की बात करें तो 6.9 बिलियन डॉलर होगा। और शुरू में कहा जा रहा था कि इन सबमरीन की डिलीवरी 2030 से शुरू हो जाएगी, लेकिन अभी कोरोना वायरस पेंडेमिक चल भी रहा है और पहले ये ज़्यादा जोर पे था, तो ऐसे में अब इसकी डिलीवरी 2030 के बाद मानी जा रही है। और दोस्तों, ये P seventy five I Scorpion submarine की अगर बात करें तो इसके अंदर छह टोरपीडो लॉन्चिंग ट्यूब होगी, 18 हैवी वेपन की क्षमता होगी और tube launched M B D S M thirty nine Exocet antiship missile भी होगी और बहुत से प्रीसीजन गाइडेड वेपन भी होंगे। और ये वेपन वेपन लॉन्चिंग ट्यूब के अंदर कैरी किए जाएंगे और बहुत ही आसानी से रीलोड किए जा सकेंगे समुद्र के अंदर भी। और दोस्तों, इंडियन नेवी के पास ऑलरेडी रशियन सबमरीन है, जिनके अंदर अकुला टू जो कि I N S चक्रा के नाम से जानी जाती है, एक न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन है। और इसके अलावा सिंधु घोष क्लास की सबमरीन, जिन्हें kilo class diesel electric submarine भी कहते हैं, वो एक्टिव सर्विस के अंदर है इंडियन नेवी के साथ में। और दोस्तों, ये प्रोजेक्ट 75 आई एक्चुअल में एक फॉलो ऑन प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट 75 का, जिसके तहत हमने कलवरी क्लास की सबमरीन बनवाई थी इंडियन नेवी के लिए और उसका काम अभी भी चल रहा है। और ये कलवरी क्लास की सबमरीन एक्चुअल में डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है और ये स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन की तर्ज पे बनाई जा रही है इंडियन नेवी के लिए। तो ऐसे में दोस्तों देखना होगा कि क्या रशिया की कंपनी सिलेक्ट होती है इसके लिए या नहीं। धन्यवाद, जय हिंद।